चमार, ये लिख लो। गोस्वामी जी कहते हैं कि जो राम जी को नहीं भजता वो चारों वर्णों चमार है। वो राम को भजने वाला उत्तम और चाम को भजने वाला नीच, ये, ये गोस्वामी जी का तात्पर्य है यहाँ। मरे मुलायम का श्री राम, प्रेम से बोलो।
मोदी साहब ये कहते हैं कि मैं दलितों के ऊपर खून आ, कोई गोली मारेगा तो पहले मुझे गोली मारे या मुझे दर्द होता है, तो मैं मोदी साहब से सीधे सीधे अपील करना चाहता हूं, आपके चैनल के माध्यम से, Dalit Dastak के माध्यम से अपील करना चाहता हूं कि मोदी साहब, मैं ये चाहता हूं कि अगर मुझ पे आप एफआईआर, आपके सरकारी तंत्र ने एफआईआर करा दिया है, तो मैं चाहता हूं कि राम भद्राचार्य को आप अपने कानून के माध्यम से एफआईआर कराइए, क्योंकि इससे मेरी एक प्रोफेसर की भावना आहत हुई, मैं कोई लेमैन आदमी नहीं हूँ।
हम्म हम्म हम्म। जय भीम, नमस्कार। मैं हूं अशोक दास, आप देख रहे हैं Dalit Dastak. पिछले 24 घंटे से एक बयान काफी सुर्खियों में है और एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है और उसको लेकर तमाम चर्चाएं हो रही हैं। वह बयान है, वह वीडियो है राम भद्राचार्य नाम के एक संत का, जिसमें वो चमार जाति के बारे में काफी आपत्तिजनक बातें कह रही है। ये वही राम भद्राचार्य हैं जिन्होंने पिछले दिनों एक बयान दिया था जिसमें मुलायम सिंह और कांशी राम जी को लेकर आपत्तिजनक बयान दिया गया था। एक बार फिर से जो उन्होंने चमार जाति के बारे में कहा है उसको लेकर इस समुदाय में रोष है। तमाम लोग मांग कर रहे हैं कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए, लेकिन चारों तरफ चुप्पी है। वहीं दूसरी ओर हमारे स्क्रीन पे जो दिख रहे हैं डॉक्टर विक्रम, जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, 22 अक्टूबर 2023 को वो कुछ ट्वीट करते हैं राम और कृष्ण के बारे में और एक तार्किक बात रखते हैं। हालांकि उस बात के लिए बाद में वो माफी भी मांग लेते हैं और खेद भी जताते हैं कि अगर उनकी बातों से किसी को वो आ, को दिक्कत हुई हो तो उनको खेद है। बावजूद उन पे एफआईआर हो जाता है। तो आखिर जो ये सिस्टम है, जो कानून है, दो अलग-अलग लोगों के लिए अलग क्यों है? इसी, यही सवाल है और इसी सवाल का जवाब ढूंढने की हम कोशिश करेंगे इस बातचीत में। हमारे साथ हैं डॉक्टर विक्रम, जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में है, इतिहास पढ़ाते हैं। इतिहास के अलग-अलग वक्त होते हैं और उसमें एक वक्त पे इनका स्पेशलाइजेशन है। तो डॉक्टर विक्रम जी, स्वागत है आपका। और आपने भी सुना होगा, आपने भी बयान देखा होगा राम भद्राचार्य जो संत हैं उनका, और वो चमार जाति के बारे में काफी विवादास्पद बातें कह रहे हैं, ऐसी बातें कह रहे हैं जैसे समाज के लोगों को ठेस पहुंचा है और कार्रवाई की मांग हो रही है।
धन्यवाद।
वहीं आपने जब कहा तो आनन फानन में कार्रवाई।
आपने भी ट्वीट किया था इस बारे में और सवाल उठाया था कि जब आप उस तरह की किसी बात को लिखते हैं तो तुरंत एफआईआर हो जाती है, आपको आपकी नौकरी पे खतरा बना हुआ है, विभा- विभागीय कार्रवाई हो रही है। लेकिन जब तमाम साधु संत अलग अलग तरह के जातिवाद की बात करते हैं, किसी खास जाति जिसमें दलितों की जातियां हैं, पिछड़ों की जातियां हैं, उसको लेके सीधे टिप्पणी करते हैं, उन पे कोई कार्रवाई नहीं होती, चारों तरफ चुप्पी हो जाती है, ना पुलिस को सुनाई देता है ना ही सरकार। विक्रम, कैसे देखते हैं आप इसको?
आ, हाँ, आ, सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपने चैनल पे मुझे जगह दी है। मैं इसको इस रूप में देखना चाहता हूं कि आ, आ, दो किताबों से शुरुआत करते हैं। एक किताब अभी हाल ही में आई है अमेरिका से कि how democracy democracy is dying, कुछ इस तरह का है कि कैसे डेमोक्रेसी मर रही है। एक दूसरी किताब है कि हाउ फासिज्म वर्क्स, कि कैसे फासिज्म वर्क करता है। आज के संदर्भ में अगर हम ये देखें तो भारत में डेमोक्रेसी खतरे में है, आ, लगातार हमला हो रहा है। दूसरा आ, उसी का दूसरा रूप कि जब डेमोक्रेसी समाप्त होती है तो ऑटोक्रेसी या फासिज्म के रूप में या तानाशाही के रूप में बढ़ती है, जो हम आज वर्तमान सरकार के रूप में देख सकते हैं। एक बात ये। दूसरी बात ये कि प्राचीन काल से लेके अब तक आ, एक एक दो तरह की सभ्यताओं का टकराव हम देख सकते हैं। एक टकराव हिंदूवादी व्यवस्था है, दूसरी दूसरा टकराव जिसे हम कहेंगे बहुजनवादी व्यवस्था है।
हम्म,
यह टकराव मैं इसलिए कह रहा हूं कि सैमुअल हंटिंगटन है, उन्होंने एक पुस्तक लिखी है द क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन।
जी। हम्म।
तो यह दो सभ्यताओं का बेसिकली टकराव है।
हम्म।
और टकराव इसलिए है क्योंकि जो सत्ता पक्ष है वो हिंदूवाद की व्यवस्था को आगे रखना चाहता है और हिंदूवाद का व्यवस्था का जो जो लक्षण है, जो एलिमेंट है, हिंदूवादी व्यवस्था राम राज्य के माध्यम से वर्ण व्यवस्था को बनाए रखना चाहता है, जाति व्यवस्था को बनाए रखना चाहता है, रूढ़िवादी व्यवस्था को बनाए रखना चाहता है, कुरीतियों को बनाए रखना चाहता है। और जो बहुजनवादी व्यवस्था है वह जातिवाद को समाप्त करना चाहता है, रूढ़िवाद को समाप्त करना चाहता है और धर्म में तमाम जो आडंबर हैं उसको समाप्त करना चाहता है। मैं एक प्रतीक हूं बहुजनवादी व्यवस्था का और राम भद्राचार्य प्रतीक हैं हिंदूवादी व्यवस्था का।
ओके। हम्म,
तो ये जो प्रतीक है, एक एक दूसरे शब्दों में कराऊंगा, फ्रांसीसी क्रांति का मैं जिक्र करना चाहूंगा फ्रांसीसी क्रांति में राजा के जो लेफ्ट में थे वो वो व्यक्ति नए विचारधारा के वाहक थे, जो राइट में थे वो राइट विंग के विचारधारा के वाहक थे।
जी। हम्म।
तो वर्तमान सरकार जो है राइट विंग के विचारधारा की वाहक है, जो जिसको हम पुराने व्यवस्था की बात करेंगे, और लेफ्ट में है जिसको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ कि ये नए व्यवस्था के वाहक की बात।
हम्म। हम्म।
ये दोनों ही आज सभ्यता का टकराव है। अब राम भद्राचार्य जी या वर्तमान सरकार ये सोचते हैं कि जातिवाद किसी तरह से बना रहे इनडायरेक्टली। ये दरअसल राम भद्राचार्य की आवाज नहीं है, ये वर्तमान सरकार की आवाज है कि जाति को वो बना रख रहा है।
हम्म।
इसीलिए वो और उनका सबसे बड़ा विरोध ये जाति व्यवस्था को तोड़ने में चमार जाति के लोग करते हैं और या, या, या बहुजन समाज के उन जो प्रखर विचारधारा के लोग हैं वो करते हैं। इसलिए राम भद्राचार्य ने सीधी सीधी ये बात कही कि जो चारों वर्णों को नहीं मानेगा वो राम, वो चमार कहलाएगा। अब चारों वर्णों को तो हम मानते नहीं है, ऐसे भी हम नहीं मानते, तो उनको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम इस बात से है। बीच में आता है हमारा देश का संविधान। अब ये संविधान भी भारतीय,
लेकिन मैं आपको रोकूंगा, आपने कहा कि सरकार जातिवादी व्यवस्था को बनाए रखना चाहती है, लेकिन अभी यही सरकार पिछले दिनों जो चुनाव हुए हैं उसमें दलितों को, आदिवासियों को मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री का पद दिया गया, तो कहीं ना कहीं तो बढ़ा रही है ना। फिर आप जातिवाद की बात कैसे कह रहे हैं?
हाँ देखिए देखिए अब मैं मैं कह रहा हूँ कि अब फासिज्म ये मुसोलिनी की तरह नहीं आएगा, नाजीवाद फासिज्म इटली मुसोलिनी और हिटलर की तरह नहीं आएगा।
हम्म।
अब फासिज्म आपके सामने दूसरे रूप में आएगा, एक ढांचा होगा।
हम्म। हम्म।
जैसे मान लीजिए हम हिटलर का ही एग्जाम्पल दे रहे हैं।
हम्म।
हिटलर, मैं चूंकि वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ाता हूं तो वर्ल्ड हिस्ट्री में हिटलर सत्ता में कैसे आता है?
हम्म।
वोट के साथ लोगों ने उनको, पूरी जनता ने चुन करके भेजा था, तो मोदी सरकार को भी जनता ने चुन करके भेजा हुआ है।
हम्म।
एक बात। दूसरी बात, हमको सबको पता है, हम, हम बहुत आसान शब्दों में कहूं तो ये कहा जाता है कि एक हेजेमनिक स्ट्रक्चर है और उस हेजेमनिक स्ट्रक्चर को बनाए रखने के लिए सिंबल की राजनीति होती है। तो सिंबल को हिंदी में हम क्या कहें, प्रतीकों की राजनीति होती है।
हम्म। प्रतीकों की राजनीति जी।
हाँ, तो ये एक प्रतीकों की राजनीति चल रही है कि आप बिरसा मुंडा की जयंती मना लीजिए, आप राष्ट्रपति के रूप में आदरणीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को आप जगह दे दीजिए, या राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को जगह दे दीजिए, आप किसी को हमारे जो बहुजन समाज के लोग उनको विधायक बना दीजिए, किसी को पांच किलो चावल दे दीजिए, दान दे दीजिए। तो आ, ये तो जानते हैं कि ये प्रतीकों की राजनीति है और इस प्रतीकों की राजनीति में हमारा समाज फंस जाता है। दूसरी बात, तीसरी, दूसरी बात करना चाहता हूँ कि बहुजन समाज वंचित समाज है और वंचित समाज जो व्यवहारिक है वो वंचित समाज है। वंचित समाज को अगर आप कुछ भी दे दीजिएगा तो आसानी से बिकने को तैयार हो जाता है। अब वंचित समाज है तो वंचित में हर चीज का वंचित है, आर्थिक रूप में वो गरीब है, डिग्निटी के रूप में गरीब है, राजनीतिक रूप में उसके पास सत्ता कभी नहीं रही है। तो इन इन सभी में कल्चरली वो बहुत बैकवर्ड है। तो क्या होता है कि वो वो सोचते हैं कि वंचित तबका है तो इनको आ, हम पैसे देकर खरीद सकते हैं, इनको हम इज्जत देकर खरीद सकते हैं। तो इज्जत कैसे देते हैं? आपके कुछ लोगों को विधायक बना देंगे या आपके आपका पैर चूम लेंगे या
विधायक का विधायक तो संवैधानिक व्यवस्था है, वो तो बनना ही है।
वो बनना नहीं, वो तो बनना ही है, लेकिन तो विधायक का मतलब क्या है?
जी। हम्म। पद दे देते हैं ऐसा कह सकते हैं। लेकिन यहाँ बड़ा सवाल जिसपे हम लोग बातचीत अपना केंद्रित रखेंगे, सवाल यह है कि भारत एक देश है और देश का एक संविधान है और इस संविधान में हर कोई बराबर है, संविधान की नजर में हर कोई बराबर है।
ऐसा हम्म, जी।
डॉक्टर विक्रम पर एक टिप्पणी को लेकर कार्रवाई हो जाती है, एफआईआर हो जाता है, विभागीय जांच बैठ जाती है, लेकिन तमाम साधु संत खुद को कहने वाले तमाम लोग जाति व्यवस्था को लेके आ, आ, तमाम प्रूफ है, लगातार टिप्पणियां करते रह रहे हैं, लेकिन उनको लेके आ, तमाम लोग, पिछले दिनों राजेंद्र पाल गौतम जी का जब विवाद हुआ था तो एक संत ने कहा था कि कोई गला काट के लाए तो दस लाख देंगे, एक करोड़ देंगे, इस तरह की बातें भी लगातार होती रहती, लेकिन उनके उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। तो इसको किस रूप में देखते हैं?
मैं बता तो रहा हूँ, मैं इसीलिए बता रहा हूँ, ये कार्रवाई इसीलिए नहीं हो रही कि जो वर्तमान सत्ता है वो हिंदूवादी व्यवस्था को बना रखना चाहते हैं। उनको लगता है कि ये जो राम भद्राचार्य हैं जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, वो वो कहीं ना कहीं पर्दे के पीछे समित, हाँ उनका बिल, बिल्कुल समर्थन है।
उनका समर्थन है
अगर समर्थन नहीं होता, आप ये सोचिए, तो वो हाँ, सीधे सीधे चमार शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं, सीधे सीधे संविधान का फंडामेंटल राइट्स कहता है, संविधान का मौलिक अधिकार कहता है कि आप किसी का अपमान नहीं कर सकते हैं, वो सीधे अपमान कर रहे हैं।
तो कार्रवाई होती।
और रही बात मेरी, और मैंने सिंपल ट्वीट किया था, एकेडमिक ट्वीट किया था, मैंने अपने ट्वीट में वो भी डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जो पुस्तक है रिडल्स ऑफ हिंदुइज्म का जो रिडल्स ऑफ रामा और कृष्णा के आधार पे बात मैंने कही थी।
जी।
और तो मेरी बातें छोड़ी, ट्वीट ये था कि मैं अच्छा, गीता प्रेस से पब्लिश किताब है वाल्मीकि रामायण, कोई भी जाके पढ़ सकता है।
क्या था आपका मामला? हम्म। हम्म।
वाल्मीकि रामायण के तहत आ, एक कहानी वाक्य घटता है कि एक एक ऋषि हैं जिनका नाम शंभुक है, वो शूद्र समाज से तात्पर्य रखते हैं।
हम्म। हम्म।
आ, कुछ ब्राह्मण समाज के लोग आकर के ऋषि शंभुक को, आ, ब्राह्मण समाज के लोग आके प्रभु राम से, तथा कथित प्रभु राम से वो शिकायत करते हैं कि मेरा ब्राह्मण बच्चा मर गया है और ये मर इसलिए गया है क्योंकि कोई शूद्र व्यक्ति पूजा पाठ कर रहा है या शिक्षा दे रहा है। अब वहां पे आठ साधुओं की लगभग मीटिंग हुई और उस सभा में साधुओं ने राम को कहा, ये कहा कि आप ये न्यायप्रिय नहीं है, ये धर्म के खिलाफ है कि कोई शूद्र पूजा पाठ कर रहा है और आपको ये आदेश दिया जाता है कि आप जाकर के उस व्यक्ति का वध करें। प्रभु राम उस व्यक्ति को ढूंढने चलते हैं साधुओं के साथ और ढूंढने चलते जब किताबों में बाकायदा मैं किताब का रेफरेंस बता रहा हूँ, वाल्मीकि रामायण में ये दर्ज है।
ये किताबों में दर्ज है, ये किताबों में दर्ज है। हम्म। हम्म।
तो वो जा रहे हैं ढूंढने। यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि प्रभु राम ने किसी व्यक्ति को देखा जो बहुत पूजा पाठ में लग्न था और शिक्षा दे रहा था, तो उनके लग्न लगन को देख करके राम बहुत इम्प्रेस होते हैं और जाकर के हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं कि आ, आ, मुझे आपकी शिक्षा दीक्षा बहुत अच्छी लगी, आप आप हैं कौन, गुरुवर आप हैं कौन? तो उन्होंने कहा कि मैं शूद्र समाज से हूँ।
हम्म।
बस ही कहना था कि उन्होंने कर रहे हैं, इज्जत कर रहे हैं, और जैसे आपको पता चला, जैसे आपने जाति पूछी, वैसे ही आपने अपना उनका गर्दन उतार दिया।
जी। हम्म।
और साथ ही इतना ही नहीं, पूरे जो ऋषि कुल के देवता लोगों फूल की बारिश कर रहे हैं। अब मैंने ये बात, मैं मैंने इसी बात को कहा कि यदि क्या,
ये ये जो आपने वाकया सुनाया है ये वाल्मीकि रामायण में दर्ज है।
हाँ, वाल्मीकि रामायण में दर्ज है।
ओके।
और ये वाल्मीकि रामायण ही नहीं, दिल्ली यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर उमा चक्रवर्ती ने कई बार कहा है।
हम्म।
आम, आ, पहले बहुजन समाज पार्टी के एमएलसी हुआ करते थे, आज समाजवादी पार्टी के एमएलसी हैं काशीनाथ यादव, उन्होंने इस इस वाक्य को कहा है। इसके बाद
मैंने ये पब्लिक फोरम में बात है, ये जो घटना है।
हाँ, पब्लिक फोरम में और हर जगह पे ये बात दर्ज है, दोनों बात।
हम्म। जी। जी जी। जी जी।
तो मैंने इस बात को अगर कह दिया तो इस आधार पे इनकी भावनाएं आहत हो गई और कर्नलगंज थाने ने 23 अक्टूबर को, 22 अक्टूबर को शाम को मेरे ऊपर एफआईआर दर्ज कर लिया।
हम्म।
बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि एफआईआर दर्ज करने के बाद इन्होंने बहुत जल्दी 26 तारीख को, माने 26 दिसंबर को मेरे खिलाफ चार्जशीट भी फाइल कर दिया,
हम्म। हम्म। हम्म।
चार्जशीट भी फाइल कर दिया। आप जरा सोचिए ये कितना कि, किस तरह के डरे हुए लोग हैं कि भाई एक प्रोफेसर इनके सिस्टम को चैलेंज कर रहा है, तो they are fearing I am challenging the system, I am challenging the system of Hindu social order.
हम्म। हम्म। hmm.
उनको लग रहा है कि I am destroying the Hindu social order, इस वजह से उनको लग रहा है कि विक्रम के खिलाफ केस करना चाहिए।
हम्म।
राम भद्राचार्य पे क्यों नहीं केस हो रहा?
हम्म।
क्योंकि he is defending the Hindu social order, कि उनको लग रहा है कि हिंदू सोशल ऑर्डर को डिफेंड कर रहे हैं।
हम्म।
ये देश के संविधान को नहीं मानते हैं, इंटरनली ये डेमोक्रेसी को बर्डन समझते हैं, ये बोझ समझती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सं, संजोग है या जो कहें कि पूरी दुनिया में डेमोक्रेसी आई, इसलिए मजबूरी में संविधान को मान रहे हैं। और फ्रंट लाइन मैगजीन का इस बार का दिसंबर के या जनवरी का अंक है नए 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 वर्ष में, इन्होंने साफ साफ लिखा है विवेक देवराय के माध्यम से कि इस संविधान को बदला जा सकता है, ये संविधान बदलने की तैयारी कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
एक आर्टिकल के हवाले से ये कह रहा हूं, आप, आप हमें पता है विवेक देवराय ने ये बात कही थी कि संविधान को बदलने की जरूरत आन पड़ी है क्योंकि इसमें समस्या आ, आ पड़ी है।
हम्म। जी। हम्म।
एक दूसरे लेख इंडियन एक्सप्रेस या हिंदू का एक लेख है, उस लेख के हवाले से ये कह रहा हूं कि यदि संविधान नहीं बदला जाएगा तो संविधान के अंतर्गत तमाम ऐसे आ, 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 ये संशोधन कर देंगे कि वो संविधान अपने मूल में रहेगा ही नहीं।
हम्म।
वो देखने का संविधान रहेगा लेकिन वो संविधान नहीं रहेगा। यह यह एक बड़ा षड्यंत्र है।
हम्म।
तो इसीलिए इनके लोग मॉब लिंचिंग करते फिर रहे हैं, कोई एफआईआर नहीं हो रहा है।
हम्म। हम्म।
संविधान के खिलाफ बात करते चले, कोई सम, कोई डॉक्टर रितु के अभी बयान आ रहा है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर के फोटो को फाड़ दिया, कोई एफआईआर नहीं आ रहा है। आ, इनके संविधान अभी रामचरितमानस को किसी ने जला दिया तो उनके ऊपर एफआईआर हो गया।
हम्म।
तो यदि आपकी भावनाएं आपकी किताब से आहत हो सकती हैं तो आपके कहने से मेरी भावनाएं आहत हो सकती हैं।
हम्म।
अच्छा, ये संविधान का सीधे सीधे उल्लंघन है।
हम्म।
इस व्यक्ति के ऊपर तो ऐसी के एक्ट में मुकदमा भी दर्ज होना चाहिए।
हम्म।
और अगर आप नहीं कर रहे हैं तो संविधान का मूल भावना का आपने अनादर भी कर रहे हैं।
हम्म।
आप जरा सोचिए।
हम्म।
तो ये ये तो लगातार इस तरह की एक्ट किए जा रहे हैं जिससे कि हमें हमारा हमारे समाज को अपमानित होना पड़ रहा है। इतना ही नहीं, सिंबल की राजनीति के माध्यम से ये ईडब्ल्यूएस का मैटर लेकर आए।
जी।
ये संविधान के ये मूल भावना के खिलाफ है ईडब्ल्यूएस का मैटर।
हम्म।
और मैं प्रोफेसर होने के नाते ऐसे बहुत से लोगों को जानता हूं जिनका जो जो व्यक्तिगत व्यक्तिगत के साथ साथ पूरे परिवार की जो प्रॉपर्टी वो कई लाखों रुपए में है, करोड़ों रुपए में है, वो पंद्रह सौ रुपये में ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट खरीद लेते हैं और बना देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये समझिए कि ये इस तरह का दौर चल
ये ये एक अलग आरोप है, ये एक ये एक अलग आरोप है, वो हमारी बातचीत का मुद्दा भी नहीं है। तो लेकिन यहाँ बड़ा सवाल यह है कि अगर देश का संविधान सबके लिए एक है तो डॉक्टर विक्रम पर 24 घंटे के भीतर कार्रवाई हो जाती है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो तमाम रामभद्राचार्य या फिर उन जैसे और तमाम लोग हैं जो लगातार जाति व्यवस्था बनाए रखने की बात करते हैं, किसी खास जाति को लेकर टिप्पणियां करते हैं, उनके खिलाफ आखिर कार्रवाई क्यों नहीं?
हाँ हाँ।
सवाल तो उठता है।
जी विक्रम जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
मैं भाई
अगर आपको जोड़ना चाहे लास्ट में तो जोड़ सकते हैं।
हाँ, मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि ये मैं मोदी सरकार से अगर अगर ठीक है, मैंने दिल बहलाने को गाली भी ख्याल अच्छा है, अगर यही इसी बात को मान लिया जाए कि मोदी साहब ये कहते हैं कि मैं दलितों के ऊपर खून आ, कोई गोली मारेगा तो पहले मुझे गोली मारे या मुझे दर्द होता है, तो मैं मोदी साहब से सीधे सीधे अपील करना चाहता हूँ, आपके चैनल के माध्यम से, Dalit Dastak के माध्यम से अपील करना चाहता हूँ कि मोदी साहब, मैं ये चाहता हूँ कि अगर मुझ पे आप एफआईआर, आपके सरकारी तंत्र ने एफआईआर करा दिया है, तो मैं चाहता हूँ कि राम भद्राचार्य को आप अपने कानून के माध्यम से एफआईआर कराइए, क्योंकि इससे मेरी एक प्रोफेसर की भावना आहत हुई।
हम्म हम्म हम्म।
मैं कोई लेमैन आदमी नहीं हूँ, मैं कोई मजदूर नहीं हूँ, लेकिन मैं मैं आपसे अपील करना चाहता हूँ, एससी कमीशन से अपील करना चाहता हूँ कि इसको सुमोटो कॉग्निजेंस ले और इनके ऊपर एफआईआर दर्ज करे।
जी जी डॉक्टर विक्रम, तो जैसा कि मैंने कहा कि सवाल तो ये उठता है कि डॉक्टर विक्रम के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, तो राम भद्राचार्य के खिलाफ क्यों नहीं, और तमाम उन लोगों के खिलाफ क्यों नहीं जो सीधे सीधे किसी जाति व्यवस्था को, खासतौर पर दलितों को निशाना बनाते हैं और पूरे कास्ट सिस्टम को बनाए रखने की वकालत करते हैं।
जी।
देखते रहिए Dalit Dastak. बहुत शुक्रिया doctor Vikram, thank you.
Thank you.